हेलो फ्रेंज वेलकम बेक टो माई चैनल आज मैं आपके साथ लेम लिवर याने के कलेजी रेसेपी सेर करूंगे कलेजी बनाने के लिए सबसे पहले हम कलेजी को क्लीन करेंगे उसे क्लीन करने के लिए एक पैन में कलेजी एड़ करेंगे उसके साथ उसमें थोड़ा सॉल्ट एड़ करेंगे और उसे गरम पानी एड़ करकी 15 मिनिट तक बोईल होने देंगे 15 मिनिट के बाद हम इस पानी को डिसकार्ट करके कलेजी को अच्छे से वाश कर लेंगे आप देख सकते हैं कलेजी को वाश कर लिया है मैंने यहां पर अब हमें जो इंग्रीडियन्स चाहिए वो कुछ यह हैं क्लिन की हुई कलेजी टमाटोस फ्राइड अनियन सोल्ट चिली पावडर कुमिन पावडर कोरियांदर पावडर हल्दी ओएल गरम मसाला पावडर ग्रीन पेस्ट गालिक जिंजर पेस्ट सबसे पहले पेसर कुकर में ऌईल एड़ करेंगे और ओएल गरम होने के बाद गालिक जिंजर एड़ करेंगे उसे दो से तीन मिनिट तक सोते कर लेंगे कि साथी में हम ग्रीन पेस्ट एड़ करेंगे यह ग्रीन पेस्ट का क्योप मैंने कोरियांडर लीव्स मिंट लीव्स गारलिक और ग्रीन चिली से बनाया है और उसे फ्रीज कर लिया है अब इसके बाद हम इसमें फ्राइड अनियन एड़ करेंगे फ्राइड अनियन को दो से तीन मिनित तक कारलिक जिंजर पेस्ट और ग्रीन पेस्ट के साथ कोप कर लेंगे साथ ही में अब हम ट्राइड स्पाइसिस एड़ करेंगे अच्छे से सारे स्पाइसिस दो से तीन मीट तक कुक कर लेंगे अब हम इसमें बोस की हुई कलेजी एड़ करेंगे कलेजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्पाइसिस के साथ चार से पांच मेट तक कलेजी को अच्छे से भूनेंगे अब हम इसमें रफली चॉप टमेटोज एड़ कर देंगे तमेटोज को भी कलेजी और अधर स्पाइसिस के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और उसे तीन से चार मिन तक को खोने देंगे अब हम इसमें पानी एड़ करेंगे आप अपने पेसर कुकर के हिसाब से कम ज़्यादा पानी एड़ कर सकते हैं मैंने यहाँ पे वन कप पानी एड़ किला है अब इसे प्रेसर कुकर करेंगे का लीड लगा कर प्रेसर कुक करेंगे तीन से चार विसलाने तक अब हम खोल के देखते हैं कलेजी अच्छे से कुक हो गई है हम इसे चेक कर लेंगे कर लेजी अच्छे से कुक हो चुकी है अब हम इसमें गरम मसाला पावडर एड़ करेंगे उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे कवर लगा कर 10 तू 15 मिनिट्स कुक होने देंगे हमें पानी को सिर्फ ट्राइ करना है उसके बाद हम इसमें कोरियांदर लीवज एड़ करेंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारी मसाला कर लेजी लेम लिवर रेड़ी है सर्फ करने के लिए अब आपको मेरी ये रेसे पे अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो प्लीज इसे सेर करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कर ना भूले थेंक यू फो वच्छिं